Hello friends, welcome back to Samriddhi Mithila Kala. मैं शालिनी आपका अपने चैनल पर एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। आज जो हम बनाएंगे वो है हमारे Dushaavtaar Series का नाइन्थ पार्ट, जिसमें हम Buddha avtaar को बनाएंगे। इसमें पहले मैं बॉर्डर बना रही हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने थ्री साइड के बॉर्डर ऑलरेडी कंप्लीट किया हुआ है और लास्ट साइड जो है वो मैंने रखा था। ये बॉर्डर मैं आपके सामने बना रही हूँ ताकि आप जान सकें कि ये जो बॉर्डर दिख रहा है बना हुआ वो कैसे बनाया गया। इस बॉर्डर में हमने जैसे हम ट्रायंगुलर शेप बनाते हैं वैसा बनाने के बाद अंदर की ओर मैंने इसमें कमल का फूल ड्रॉ किया है और बाहर की ओर का जो बॉटम है ट्रायंगल का उसमें मैंने एक कली बनाई है और बाहर की ओर ब्लैक कलर से कचनी का वर्क किया है। ऐसे ये पूरा बॉर्डर बना है। ब्लैक का वर्क इसमें कंप्लीट है लगभग, और जब हम पोस्टर कंप्लीट कर लेंगे तो बचे हुए एरिया में हम कलर का वर्क भी करेंगे। तो लॉर्ड बुद्धा, जैसा कि हम सभी जानते हैं, भगवान विष्णु का नौवां अवतार थे। अभी ये फेस मैं ड्रॉ कर रही हूँ, इसमें हम फ्रंट फेस ही बनाएंगे क्योंकि मैं जो पोस्चर बनाने वाली हूँ इस फिगर में वो है तपस्या में लीन लॉर्ड बुद्धा, तो इसीलिए सामने का चेहरा है और ध्यान मुद्रा में बैठकर योग करते हुए लॉर्ड बुद्ध को मैं बनाने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, ज़्यादातर लोगों में ये कन्फ्यूजन रहता है कि क्या भगवान बुद्ध भी जो है विष्णु के ही अवतार थे, क्योंकि हम इसे एक अलग धर्म के रूप में जानते हैं, बौद्ध धर्म के रूप में जानते हैं, लेकिन लॉर्ड विष्णु के ही अवतार हैं भगवान बुद्धा भी। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कि ये पाप का अंत करने के लिए धरती पर जन्म लेते थे। तो ये जो ढाई हज़ार लगभग ढाई हज़ार साल पहले का जो वक्त था उस पे पृथ्वी पे जीवों की हत्या का और युद्ध में आपस में भी लड़ाइयाँ होती थी और इंसानों की हत्या का भी जो प्रचलन था वो काफ़ी तेज़ हो गया था। कारण या अकारण जीवों की हत्या हो रही थी और इसे रोकने के लिए जो है भगवान बुद्ध के रूप में भगवान विष्णु ने जन्म लिया था। इन उनकी माता का नाम माया देवी था और पिता का नाम शुद्धोधन था और इनकी राजधानी कपिलवस्तु हुआ करती थी। तो अब हम कहेंगे कि क्या था ऐसा जिसे रोकने के लिए इनका जन्म हुआ? तो अकारण होने वाली हत्याओं को रोकने के लिए, शांति का संदेश देने के लिए भगवान विष्णु ने भगवान बुद्ध के रूप में जन्म लिया था। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमारा जो मेन फिगर है लॉर्ड बुद्धा की जो तस्वीर है उसकी आउटलाइनिंग लगभग लगभग कंप्लीट हो चुकी है, जिसमें हमने उन्हें ध्यान मुद्रा में बनाया है, तपस्या के मुद्रा में बनाया है। और अब जो बैकग्राउंड का एरिया है वो नॉर्मली जब भी आप लॉर्ड बुद्धा की पोस्टर्स कहीं पे भी देखते होंगे तो अगर वो ध्यान मुद्रा में है तो इस प्रकार की कुछ पिक्चर होती है कि पीछे पेड़ है और उनके बैठने का जो पोस्चर है वो बनाया जाता है डिफरेंट टाइप से। कभी इनका हाथ बीच में आपस में एक दूसरे के ऊपर होता है, कभी इस प्रकार से होता है। और जो पीछे का बैकग्राउंड है उसे हमने वैसा ही कुछ लुक देने की कोशिश की है। तो जैसा कि हम इनके जीवन के बारे में बात कर रहे थे तो उसे थोड़ा और आगे उसकी चर्चा कर लें। इनका जब जन्म हुआ था तो ऋषियों द्वारा पहले कुंडली बनाने की प्रथा थी। उसमें जो कुंडली बनाई जा रही थी तो उसमें पुरोहितों ने इनके पिता शुद्धोधन से कहा कि या तो ये चक्रवर्ती राजा बनेगा बच्चा बड़ा होके, और या तो फिर ये राजकुमार जो है वो वैरागी बनेंगे और जगत का कल्याण करेंगे। अब कोई भी पिता अगर वो राजा है तो और ज़्यादा ये बात को सुन के चिंतित हो जाएगा कि उसका पुत्र जो है वो सन्यासी बनेगा। तो शुद्धोधन जो थे राजा, उनको भी इस बात की चिंता हुई और उन्होंने ऐसी व्यवस्थाएं की कि राजकुमार के अगल-बगल में कभी भी किसी भी प्रकार का दुख ना हो, यानी वो जीवन की सच्चाई से उन्हें परे रखते थे। और ऐसे ही उनका पालन पोषण हुआ। उन्होंने अपने बचपन में कभी भी जीवन की किसी सच्चाई जैसे बीमारी को, बुढ़ापे को, ऐसी किसी भी चीज़ को उन्होंने नहीं देखा। इसी प्रकार वो बड़े हुए और राजकुमारी यशोधरा के साथ उनका विवाह किया गया और उनका एक पुत्र था जिसका नाम राहुल था। उनका जीवन इसी प्रकार सुख में बीत रहा था, लेकिन एक दिन वो अपने पिता की जानकारी के बगैर अपने मंत्री को लेकर नगर भ्रमण के लिए निकले और पहली बार उन्होंने जीवन में आने वाले बदलावों को, बुढ़ापे को, बीमारी को, मृत्यु को देखा, करीब से देखा, लोगों को उसे झेलते हुए देखा और अब वो संसार की जो ये वास्तविकता थी इसे समझने का प्रयास करने लग गए और उनका मन जो जीवन का जो सुख वो भोग रहे थे उससे पूर्ण रूप से हट गया। उसके बाद एक लंबी यात्रा, सत्य की प्राप्ति के लिए एक लंबी यात्रा के बाद उन्हें बौद्धत्व की प्राप्ति हुई और उसके बाद उन्होंने शांति का, अहिंसा का उपदेश जो है वो लोगों को दिया बौद्ध बनने के पश्चात। अब ये बौद्ध शब्द क्या है? बौद्ध शब्द का मतलब है बौद्धत्व की प्राप्ति, बुद्धि की प्राप्ति। तो ये एनलाइटनमेंट जो हम ये पीछे येलो कलर का जो चक्र बनाते हैं, ये एक तेज है जो उन्हीं लोगों को प्राप्त हो पाता है जिन्हें बौद्धत्व की प्राप्ति हो जाती है। तो इन्हें इसीलिए बुद्ध के नाम से जाना गया। जैसा कि हम सब जानते हैं कि ऐसे जो बचपन में इनका नाम था वो सिद्धार्थ हुआ करता था। तो बौद्धत्व की प्राप्ति के बाद इन्होंने जो अपना उपदेश दिया उसमें इन्होंने बताया कि व्यक्ति के दुखों का जो सबसे बड़ा कारण है वो है उसकी इच्छाएं, और ज़्यादा और ज़्यादा पाने की इच्छाएं।
अगर व्यक्ति की ये जो तृष्णा है वो समाप्त हो जाए तो उसके दुखों का सर्वथा नाश खुद ब खुद हो जाएगा। अगर कोई भी व्यक्ति राग, द्वेष, अहंकार को छोड़ दे तो उसका जो कल्याण है उसे होने से कोई नहीं रोक सकता। इन्होंने आठ मार्ग बताए थे बौद्धत्व की प्राप्ति के लिए, सुख की प्राप्ति के लिए, दुखों से बचने के लिए, जिसमें हम जानते हैं ये कुछ चीज़ें थी: सत्य, निर्भयता, सदाचार, सद्बुद्धि, सद्गुण, सद्विचार, ऊंचा लक्ष्य रखना और उत्तम ध्यान यानी ध्यान करना, जो इनके जीवन का सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हिस्सा था। इन्होंने बौद्धत्व की प्राप्ति के बाद लगभग लगभग अपना पूरा जीवन अलग अलग जगहों पर घूमकर लोगों को जीवन की वास्तविकता से रूबरू कराने में किया और इसके लिए इन्होंने बहुत लंबी यात्राएं भी की। फ्रेंड्स, जैसा कि हमने पिछले अवतारों की कथा में देखा है कि इन्होंने किसी न किसी को उसका हक दिलाने के लिए या धर्म की रक्षा के लिए जन्म लिया है, धरती पर अवतार लिया है। तो ये भी जो जन्म या अवतार था इनका, वो इसीलिए था कि जो जीवों की हत्या अकारण हो रही थी, जो बलि प्रथा का प्रचलन बहुत तेज़ी से बढ़ रहा था, उसे रोका जा सके। अपने उपदेशों में इन्होंने स्पष्ट कहा कि अगर हम किसी भी चीज़ को जीवन नहीं दे सकते, यानी अगर हमने किसी की हत्या कर दी और फिर हमें पछतावा हुआ तो हम उसे जीवन दे सकते हैं, तो नहीं, हम ऐसा नहीं कर सकते। तो जब हम किसी को जीवन नहीं दे सकते तो उसे मारने का अधिकार हमें किसी भी प्रकार से नहीं है। इस प्रकार से इन्होंने जीवों को जीवन का अधिकार देने के लिए, लोगों को शांति का ज्ञान देने के लिए बौद्ध के रूप में अवतार लिया था। ये जन्म भी इन्होंने एक सामान्य मनुष्य के रूप में लिया, लेकिन बाद में बौद्धत्व की प्राप्ति होने के कारण ईश्वर के रूप में इन्हें जाना गया। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमारा फिगर अब लगभग लगभग कंप्लीट हो चुका है। इसमें हमें ऑर्नामेंट्स नहीं बनाने थे क्योंकि लॉर्ड बुद्धा किसी भी प्रकार के ऑर्नामेंट्स नहीं पहनते थे। ये भी एक रीज़न है इस पिक्चर के जल्दी बन जाने का। और अब जो मैं काम कर रही हूँ वो है हमारे बॉर्डर में कलर फिलिंग का। इसमें मैंने डीप ब्लू से जो अंदर का ट्रायंगल था उसके बॉटम पार्ट को भरा है और कमल में मैं बैंगनी और लाइट पिंक कलर के का इस्तेमाल कर रही हूँ। और इस प्रकार से ये बॉर्डर कंप्लीट होते ही हमारा ये पोस्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। I hope कि आपको मेरा ये पोस्टर और मेरे द्वारा बताई गई कहानी दोनों पसंद आए होंगे और इसे भी आप बनाएंगे, सीखेंगे और अपनी जो एक्सपीरियंस है वो मेरे साथ शेयर करेंगे। अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हो Madhubani painting से रिलेटेड पूछ सकते हैं, मैं पूरा प्रयास करूंगी आपके सवालों का उत्तर देने का। और मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। Thanks a lot once again.